चाइना का रॉकेट अनकंट्रोल्ड हो चुका है। ये कहाँ गिरेगा? अमेरिका में गिरेगा, चाइना में गिरेगा या पाकिस्तान में गिरेगा, कितनी तबाही मचाएगा, ये सब बातें आजकल आप सुर्खियों में सुन रहे होंगे एक्चुअली। तो इस वीडियो को पूरी तरह से ध्यान में देखिएगा, इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे फैक्ट के साथ जो है आखिर ये मिशन है क्या एक्चुअली जो है, ये रॉकेट क्यों भेजा गया और ये आउट ऑफ कंट्रोल वाली क्या बात है एक्चुअली। तो देखिए ये जो रॉकेट एक्चुअली है इसको लॉन्ग मार्च 5B का एक्चुअली फैमिली का बोला जाता है और इस ये एक तरह से चाइनीज स्पेस स्टेशन का एक प्रोग्राम का एक हिस्सा है एक्चुअली जो है। चाइना जो है अपने आप को जो स्पेस पावर के रूप में अपने आप को साबित करना चाहता है, जिसके वजह से ये रॉकेट को जो है एक तरह से स्पेस स्टेशन को डिजाइन करने के लिए एक तरह से जो है भेजा गया और ये उसी का हिस्सा एक्चुअली है, ठीक है। आ, ये कुछ तस्वीरें हम लोग इसको दिखा रहे हैं एक्चुअली। जब, जब भेजा गया था चाइना के द्वारा ये रॉकेट को तो कुछ मजाक उड़ा गया था भारत का एक्चुअली, जो इस तस्वीर में आप देख सकते हैं जिसमें दिखाया गया था कि चाइना जो है रॉकेट लॉन्च कर रहा है और भारत जो है शमशान में चिताएं जला रहा है एक्चुअली। ये काफ़ी शर्मनाक एक तरह से जो है कमेंट था, ठीक है, चाइनीज मीडिया के द्वारा जो है, जिसकी निंदा करना चाहिए और कई सारे देश इसका निंदा किए भी थे। तो हम लोग अब मेन बातों पर हम लोग आते हैं, क्या बात है एक्चुअली है। देखिए जो चाइना का जो रॉकेट एक्चुअली है जिसको लॉन्ग मार्च 5B का फैमिली का बोला जाता है, जिसको नाम भी हम लोग लॉन्ग मार्च 5B बोला करते हैं, ये प्राय जो है इसका हाइट जो है एक्चुअली 186.9 फीट के आसपास का एक्चुअली, मतलब समझिए 186 फीट के आसपास का है। 186 फीट काफी ऊंचा एक्चुअली होता है, आप 18 तल्ला ऊंचाई का आप समझ सकते हैं। एक तल्ला जो है लगभग 10 फीट के आसपास में जो है नॉर्मली रहा करता है, तो 186 आप समझ सकते हैं कि वह 18 तल्ले के आसपास में, 19 तल्ले, 18-20 तल्ले के आसपास का इतना ऊंचाई वाला बिल्डिंग के बराबर जो है एक तरह से रॉकेट एक्चुअली है। और इसका जो डायमीटर है वो 16 फीट एक्चुअली, 16 फीट का, जो कि समझिए एक कमरे का 1.5 गुना इतना डायमीटर एक तरह से जो है इसका है, ठीक है। और इसका मास जो है काफी ज्यादा है, 8,54,500 केजी एक्चुअली इसका मास है इस पूरे रॉकेट का एक्चुअली, जिसमें एक तरह से जो बूस्टर मॉड्यूल हो रहा करता है, पेलोड मॉड्यूल रहा करता है, और जो कोर मॉड्यूल जिसको हम लोग एक तरह से स्पेस में भेजते हैं वो मॉड्यूल, ये सब मिला करके और फ्यूल वगैरह का सब मास मिला करके एक्चुअली दिया हुआ है। तो इसी का जो एक हिस्सा एक्चुअली है, ठीक है, ये को जिसको हम लोग कोर मॉड्यूल बोला करते हैं, जो कि त्यान्हे कोर मॉड्यूल का नाम दिया गया है एक्चुअली, वो स्पेस स्टेशन को डिजाइन करने के लिए जो है वो लोअर अर्थ ऑर्बिट में भेजा गया। जैसे tiango space station का जो कोर मॉड्यूल है उसको जाकर के लोअर अर्थ ऑर्बिट में प्लेस कर दिया, और बाकी जो हिस्सा एक्चुअली जो रॉकेट का रहा करता है उसको प्राय जो है कुछ प्रोटोकॉल्स जो है एस्ट्रोनॉमिकल प्रोटोकॉल्स वगैरह को फॉलो करके जो है नॉर्मली उसको डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं स्पेस में ही एक्चुअली, मतलब एटमॉस्फेयर में ही, अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है वहीं वगैरह पे डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं। और कुछ हिस्सा जो बचता है जिसको हम लोग मलबा या डेब्रिस बोला करते हैं, उसको जो है महासागर वगैरह में, जो ओशियन वगैरह में जो एक तरह से उसको जो है डंप कर दिए जाते हैं, मतलब उधर ही डायरेक्ट कर दिए जाते हैं और वहीं पे उसको खत्म कर दिया जाता है। लेकिन इसके साथ हुआ क्या एक्चुअली है, इसके साथ प्रॉब्लम ये हुआ है कि जब ये सक्सेसफुली रूप से लोअर अर्थ ऑर्बिट में जो है कोर मॉड्यूल को, त्याने कोर मॉड्यूल को प्लेस करके जब इसको वापस आना था एक्चुअली, और इसके अधिकतर हिस्से को जो एक तरह से कंट्रोल्ड वे में एक तरह से डिस्ट्रॉय कर देना था अर्थ के एटमॉस्फेयर में और बाकी हिस्सों को ओशियन में फेंक देना था, उसी बीच जो है स्पेस स्टेशन का जो है चाइनीज स्पेस स्टेशन का संपर्क जो एक तरह से इससे टूट गया और ये अपने आप को जो एक तरह से अनकंट्रोल्ड कर चुका है, मतलब उसका कंट्रोल जो है स्पेस स्टेशन का जो कंट्रोल रूम रहा करता है इसके पास नहीं है। तो काफी तेजी से इसका मलबा, जो कि काफी बड़ा एक्चुअली मलबा है, ठीक है, वो 100 फीट बड़ा एक तरह से मलबा है और बोले ही थे कि 16 फीट चौड़ाई जो इसका डायमीटर है उतना बड़ा, मतलब समझिए कि 10 तल्ला इतना ऊंचाई बड़ा जो है ऑब्जेक्ट जो एक तरह से पृथ्वी की ओर काफी तेजी से एक्चुअली जो है मूव कर रहा है, इतना तेजी से कि उतना स्पीड से जो है पृथ्वी का कुछ घंटे में ही जो है चक्कर लगाया जा सकता है, ठीक है। इतना ज्यादा स्पीड से जो है पृथ्वी की ओर जो उतना बड़ा मलबा है, 100 तल्ले इतना ऊंचाई वाला और जो कि डेढ़ कमरे इतना चौड़ाई वाला जो मलबा एक्चुअली पृथ्वी की ओर काफी तेजी से आ रहा है। लेकिन देखिए बात यह रहा करता है कि अधिकतर हिस्सा जो है एटमॉस्फेयर में ड्यू टू फ्रिक्शन, काफी ज्यादा एयर फ्रिक्शन होने के वजह से जो है वो बर्न कर जाता है ओवर हीटिंग होने की वजह से। लेकिन फिर भी ऐसा माना जाता है कि 20 से 30% के आसपास का जो हिस्सा रहा करता है या 20 से 40% के आसपास, इसी के आसपास का जो हिस्सा जो ड्राई मास रहा करता है वो नॉर्मली जो है पृथ्वी में प्रवेश कर जाता है और उसको प्रायः ओशियन वगैरह में डंप करना रहता है, जो कि अभी अनकंट्रोल्ड हो चुका है तो ये डंप नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो फिर भी जो है एक बड़ा हिस्सा जो एक्चुअली पृथ्वी की ओर आ रहा है और वो जिस भी आबादी वाले यदि किसी क्षेत्र में जो है नॉर्मली जो है जाता है तो काफी ज्यादा जो एक तरह से तबाही मचा सकता है। चूंकि अनकंट्रोल्ड हो चुका है ये, तो इसके बारे में जो है नॉर्मली इसको सही तरह से गाइडेड करके किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ले जाना अब ये जो है नॉर्मली स्पेस स्टेशन के बस का बात नहीं रहा है। अब यही देखना है कि कितना हिस्सा जो है नॉर्मली एटमॉस्फेयर में वो डिस्ट्रॉय हो जाता है और कितना हिस्सा जो है किस जगह पे एक्चुअली जो है ये फॉल करा करता है। यदि ये आबादी वाला क्षेत्र में रहा तो बोलें कि काफी ज्यादा नुकसान एक्चुअली पास आ सकता है एक्चुअली, ठीक है। तो देख सकते हैं कि ऐसा हिस्सा जो है नॉर्मली वो एक तरह से पृथ्वी की ओर जो है काफी तेजी से जो है एक्चुअली बढ़ रहा है। अब जाहिर सा बात है ये किसी शहर वगैरह पे गिरा तो काफी ज्यादा डैमेज कर सकता है, ठीक है। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि नॉर्मली इसका जो हिस्सा है वो कोई जरूरी नहीं कि शहर में आपको रहे, अधिकतर चूंकि पृथ्वी का हिस्सा क्या है एक्चुअली पानी है, 70% हिस्सा इसका पानी है, तो ज्यादा प्रोबेबिलिटी बन रहा है कि ओशियन वगैरह में ही जाकर के ये गिरेगा और ऐसा ही हो ताकि किसी तरह का जो है किसी आबादी के साथ जो है एक तरह से जो है प्रॉब्लम वगैरह नहीं हो, ठीक है। तो देखिए इसका जो स्पेस से जो इसका इमेज वगैरह जो लिए गए कुछ इंस्ट्रूमेंट वगैरह का इस्तेमाल करके, जो कि इस तरह से जो है काफी तेजी से बढ़ता हुआ एक्चुअली मलबा को जो है दिखाया गया है कि काफी तेजी से जो है वो पृथ्वी की ओर जो है आ रहा है। कितना बड़ा है एक्चुअली मलबा है उसके बारे में जानकारी दिए चुके थे कि जो कि डेब्रिस वगैरह कहा जाता है, ठीक है, कि 100 फीट और 21 टन, 100 फीट और 21 टन इतना भारी जो मलबा जो है पृथ्वी की ओर काफी तेजी से बढ़ रहा है। अब ये कहां पे इसका गिरने का जो है संभावना है एक्चुअली, ठीक है। तो देखिए इसका संभावना चूंकि कंट्रोल खो चुका है तो उसके बारे में जानकारी नहीं, वरना कंट्रोल रहता तो उसको अधिकतर हिस्सा ऊपर में डिस्ट्रॉय करवा दिया था कुछ इंटरनेशनल प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हुए। चूंकि अब कंट्रोल ही खो चुका है तो जाहिर सा बात है अब वो जितना हिस्सा डिस्ट्रॉय खुद से कर ले एक्चुअली एटमॉस्फेरिक फ्रिक्शन में जो है वही आपको रहा करेगा। बाकी जो हिस्सा है नॉर्मली यदि सागर में गिरता है तो बहुत अच्छी बात, वरना किसी वैसे आबादी वाले क्षेत्र में गिरता है या शहरी वाले क्षेत्र में गिरता है तो काफी डैमेज प्रॉब्लम जो है क्रिएट कर सकता है, ठीक है। तो देखिए एक्चुअली इसका ऐसा माना जाता है कि ये जो एक्चुअली जो रॉकेट एक्चुअली जो मूव कर रहा है वो एक्चुअली वो 41 डिग्री के आसपास में जो है नॉर्थ और साउथ इक्वेटर के संदर्भ में जो है नॉर्मली वो मूव कर रहा है, जो कि नॉर्थ वाले पार्ट में ऐसा देखा माना जा रहा है कि नॉर्मली न्यूयॉर्क वगैरह के आसपास या बीजिंग वगैरह के आसपास जो है ये मलबा जो है गिर सकता है एक्चुअली, ठीक है। यदि शहरी क्षेत्र में गिरा तो काफी ज्यादा डैमेज कर सकता है। और साउथ वाला जो क्षेत्र है उसमें माना जाता है कि न्यूजीलैंड के आसपास में या चिले वगैरह के आसपास में जो है नॉर्मली जो है वो फॉल कर सकता है। तो यही उसका जोन है, ठीक है। ज्यादा प्रोबेबिलिटी इन्हीं शहरों का एक्चुअली जो है बताया जा रहा है। बाकी जो है वो अब जब अर्थ के एटमॉस्फेयर में इंटर करता हुआ जब कुछ घंटे ही दूरी पे एक्चुअली रहेगा तभी जानकारी मिलेगा कि वास्तव में वो किस शहर की ओर या किस जगह पे जो है नॉर्मली वो डायरेक्ट हो रहा है एक्चुअली, ठीक है। और उस समय उसके खतरे को देखते हुए डिसीजन लिया जा सकता है कि उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए या किसी और तरह का प्रोसेस या अलर्ट जारी कर दिया जाए जिससे जो है वो आबादी वगैरह जो। तो देखिए कंक्लूजन क्या है, कंक्लूजन यही रह रहा है कि जो पूरा का रॉकेट जो गया था एक्चुअली उनतीस अप्रैल को, ऐसा नहीं कि वही वापस जो है पृथ्वी की ओर आ रहा है, ठीक है। उतना भारी भरकम रॉकेट जो है पूरी तरह से पृथ्वी के पास नहीं एक्चुअली आ रहा है। वो सक्सेसफुल एक तरह से जो है मिशन हो चुका है। यदि आप चाइनीज स्पेस स्टेशन या चाइनीज स्पेस प्रोग्राम की दृष्टि से देखें तो एक सक्सेसफुल मिशन हो चुका है। उसका वजह है कि जो मेन त्याने कोर मॉड्यूल एक्चुअली है, जो स्पेस स्टेशन का जो हिस्सा है, वो लोअर अर्थ ऑर्बिट में जो है प्लेस कर दिया गया है। अब जो बाकी जो हिस्सा एक्चुअली जिसको ऐसे भी पृथ्वी पे एक तरह से एटमॉस्फेयर में डिस्ट्रॉय करना था और नहीं तो उसको ओशियन में डंप कर देना था, वो हिस्सा एक्चुअली अनकंट्रोल्ड है, जो कि एक तरह से 21 टन भारी हिस्सा एक्चुअली है, जो कि वापस एक्चुअली ऐसे भी लाना था और ये अनकंट्रोल्ड होकर के एक्चुअली, खतरे वाली बात यही कि अनकंट्रोल्ड होकर के एक्चुअली आ रहा है। और ये 100 फीट ऊंचाई एक्चुअली जो है, इतना बड़ा एक्चुअली जो है ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो इसको ऐसे भी पृथ्वी पे जो है नॉर्मली एटमॉस्फेयर में डिस्ट्रॉय करना था, जो कि फ्रिक्शन की वजह से हो भी जाता है और कई सारे इसमें मेथड्स का इस्तेमाल करके उसको एटमॉस्फेयर में अधिकतर हिस्सा को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है और बाकी हिस्सा बोल ही रहे कि वो ओशियन में फेंक दिया जाना रहता है, ठीक है। तो ये अनकंट्रोल्ड होने की वजह से जो है नॉर्मली ये किधर भी जाकर के जो है एक तरह से ये फॉल हो सकता है। ये बात आप ऐसे ही देख सकते हैं नॉर्मली, जैसे कैसे कोई रोड वगैरह पे जो है कोई गाड़ियां वगैरह जो है बेलगाम हो जाते हैं, अभी किधर जाकर के किसको जो है ठोक देगा एक्चुअली ये पता एक्चुअली नहीं रहा करता, ठीक है। तो उसी तरह का सिचुएशन जो है ये रॉकेट के साथ जो है हो चुका है। इसका वो हिस्सा जिसको ऐसे भी डिस्ट्रॉय करना था वही हिस्सा जो है हम लोग की तरफ जो है पृथ्वी की तरफ आ रहा है, जिसका मेजोरिटी हिस्सा ऐसे भी एटमॉस्फेयर में एक तरह से डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ठीक है। तो डरने वाली बातें जो है या बहुत बड़ा खतरा वाली बातें नहीं है, बशर्ते, ठीक है, इसका जो डेब्रिस एक्चुअली है जो पृथ्वी के एटमॉस्फेयर को पार करता हुआ जो है वो प्रवेश कर जाएगा एक्चुअली पृथ्वी के सरफेस के तरफ, ये किसी शहरी क्षेत्र में या आबादी वाले क्षेत्र में नहीं पहुंचना चाहिए, क्योंकि वैसा रहता है तो इसका कुछ भी हिस्सा जो है, जो कि एक तरह से समझिए तो 20 से 30% या 40% का हिस्सा जो है काफी डैमेजिंग एक्चुअली रह सकता है एक्चुअली, ठीक है। काफी एनर्जी, काफी हीट रहेगा, जिसके वजह से काफी ज्यादा डैमेज प्रोड्यूस कर।
अब हम लोग जानेंगे कि ये मिशन एक्चुअली था क्यों। तो देखिए, चाइना जो है अपने आप को स्पेस पावर बनाने के लिए जो है, स्पेस पावर के रूप में उभरने के लिए जो है अपना खुद का स्पेस स्टेशन जो है तैयार कर रहा है, जिसका जो है tiango space station Tss नाम एक्चुअली जो दिया गया है। ये एक तरह से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से इंस्पायर किया हुआ स्पेस स्टेशन है। देखिए, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है उसमें कई सारे देश एक्चुअली पार्टिसिपेंट है, ठीक है, कई सारे देश मिलकर के जो इसको डिजाइन किए हैं और उसमें जो भी एक्सपेरिमेंट वगैरह होते हैं उसमें वो सहयोग करा करते हैं। लेकिन जो चाइना जो है वो इसका हिस्सा नहीं है, तो अपने आप को सुपर पावर एक्चुअली जो है करने के लिए वो एक अपना खुद का स्पेस स्टेशन, जिसको tiango space station बोला जाता है। तियांगो का मतलब जो होता है हेवनली पैलेस एक्चुअली रहा करता है, ठीक है। तो उस तरह का वो स्पेस स्टेशन जो एक तरह से जिसका नाम Tss दिया गया है, ठीक है, जो कि इसी का मिलता जुलता एक्चुअली नाम है, ठीक है, Tss इसका नाम दिया गया है, जो कि चाइना का अपना स्पेस स्टेशन होगा। देखिए, स्पेस स्टेशन ये बनाए क्यों जाता है, ये एक नॉर्मल रूप से समझिए कैसे एयरपोर्ट वगैरह रहा करता है या रेलवे स्टेशन वगैरह रहा करता है, उसी तरह से स्पेस में जो है एक तरह से ठहराव के लिए, लेकिन वो ठहराव व्यक्तिगत ठहराव नहीं रहा करता, वो रिसर्च वगैरह के लिए रहा करता है। पृथ्वी पे एक तरह से इन्वेस्टिगेशन करने के लिए रह सकते हैं, जो कि एक अच्छे भी इन्वेस्टिगेशन हो सकते हैं और एक तरह से जासूसी भी इन्वेस्टिगेशन हो सकते हैं, ठीक है। और स्पेस वगैरह में नजर रखे रहने के लिए या स्पेस के किसी प्रोग्राम को नॉर्मली जो है डायरेक्ट वगैरह करने के लिए जो है ये स्टेशन जो एक तरह से डिजाइन किए हुए रहते हैं, ठीक है, स्पेस में, जो कि अर्थ से काफी ऊंचाई पे नॉर्मली जो है, जो कि नॉर्मली लोअर अर्थ ऑर्बिट में इसको प्लेस किया हुआ रहता है, जो कि साढ़े तीन सौ किलोमीटर, साढ़े चार सौ किलोमीटर ऊपर एक्चुअली अर्थ के सरफेस से इतना किलोमीटर जो है ऊपर रहा करता है और ये चक्कर काटता रहता है पृथ्वी का। इससे जो है पृथ्वी पे भी नजर रखा जा सकता है, साथ में जो स्पेस में भी जो है उस पर नजर रखा जा सकता है और कई सारे एक्सपेरिमेंट वगैरह जो है वहीं से रह करके जो है किए जा सकते हैं, ठीक है। तो इसी का जो है डिजाइन एक्चुअली चल रहा है। अब एक ही बार ये इसको नहीं पहुंचाया जा सकता, ये काफी भारी भरकम एक्चुअली जो है ये डिजाइन रहा करता है, काफी भर, भारी भरकम और काफी महंगा भी एक्चुअली रहता है। पृथ्वी का समझिए कि सबसे महंगे में से एक एक्चुअली ये सब वस्तुएं एक्चुअली है, ठीक है, जो कि एस्ट्रोनॉमिकल वस्तु है, जो कि रिसर्च वगैरह के लिए जो है इस्तेमाल होते हैं। तो इसको एक ही बार में नहीं पहुंचाया जा रहा था, इसी का जो है छोटा छोटा हिस्सा जो है रॉकेट को इस्तेमाल करके नॉर्मली ढोया जाता है एक तरह से, ठीक है। तो इसी का जो कोर मॉड्यूल हिस्सा जो कि मेन एक्चुअली मॉड्यूल है, जिसमें एस्ट्रोनॉट वगैरह जाकर के वहां पर रह सकते हैं, जैसे कैसे किसी बिल्डिंग में एक्चुअली रहते हैं, तो उस बिल्डिंग में कई सारे रूम होते हैं, रहने के रूम होते हैं, खाने पीने का और भी तरह तरह का। तो इसी तरह से इसमें एक तरह से कई सारे रूम वगैरह रहेंगे, कई सारे जगह एक्चुअली है जहां एस्ट्रोनॉट रह सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं और तरह तरह का एक्सपेरिमेंट को जो है कैरी आउट कर सकते हैं, चाहे पृथ्वी से रिलेटेड हो चाहे वह स्पेस से एक्चुअली रिलेटेड हो, ठीक है। तो यही जो त्याने कोर मॉडल एक्चुअली है, जो कि मेन मॉड्यूल एक्चुअली है, इसी को जो है ये रॉकेट जो long march 5B actually जो है इसको लेकर के जो है वो गया और लोअर अर्थ ऑर्बिट में सक्सेसफुली रूप से पहले ये प्लेस कर चुका है। अब वापस आना था, जिसका हिस्सा जो है ऐसे भी डैमेज करवाना ही था, बस सही तरीके से उसको डैमेज करवाना था ताकि पृथ्वी पे कोई नुकसान नहीं हो, पृथ्वी के वातावरण वगैरह पे जो है काफी नुकसान एक्चुअली नहीं हो। तो वही जो हिस्सा एक्चुअली है जो कि 100 मीटर ऊंचा एक्चुअली 16 फीट चौड़ा है, वही हिस्सा अनकंट्रोल्ड वे में पृथ्वी की ओर एक्चुअली आ रहा है, ठीक है।
तो ये तो पहले इसको जो है सक्सेसफुली रूप से प्लेस कर दिया गया है। अब बारी बारी चाइना ऐसा प्लान किया हुआ है, लगभग 9-10 ऐसा जो है मिशन को प्लान कर चुका है, आगे पीछे और भी हो सकते हैं, ठीक है, ताकि वो सारे मॉड्यूल को एक्चुअली यहाँ पे जमा करके और एक पूरा फ्रेम एक्चुअली इसका जो है तैयार कर पाए। तो ये काफी बड़ा एक्चुअली ये एक तरह से समझिए स्ट्रक्चर रहा, रहा करता है, जो कि समझिए कि इधर लैब वगैरह भी एक तरह से डिजाइन किया हुआ है, ये तो एक मेन पार्ट एक्चुअली है, और बाकी इसको एनर्जाइज रखे रहने के लिए इसको लगातार एनर्जी है, वैसा तो है नहीं कि जनरेटर वहां पर लगा हुआ रहेगा या तार वहां पर लेकर के जाएगा, तो सोलर एनर्जी के द्वारा उसको जो है पावर दिया हुआ है। तो कई तरह का इसमें जो है नॉर्मली अरेंजमेंट करना बाकी है, उसका एक तैयारी जो है जो कि मेन तैयारी था एक्चुअली जो है सक्सेसफुली रूप से कर दिया जा चुका है, ठीक है। तो देखिए ये tiango space station जो एक्चुअली, तियांगोंग का मतलब जो है हेवनली पैलेस एक्चुअली रहा करता है, तो आईएसएस से ही मिलता हुआ जुलता हुआ नाम ये Tss एक्चुअली रखा हुआ, ठीक है, जो कि चाइनीज स्पेस मिशन का एक बहुत बड़ा एक्चुअली जो हिस्सा अपने आप को super power, space super power में एक्चुअली जो है अपने आप को जो है बनाए रखने के लिए, ठीक है। तो ये एक्चुअली लोअर अर्थ ऑर्बिट जो कि साढ़े तीन सौ, साढ़े चार सौ किलोमीटर के आसपास में एक्चुअली रहा करता है पृथ्वी से उतना ऊंचाई पे जो है, और ये जो रहा करेगा एक्सपेक्ट किया गया एक्चुअली कि 80 से जो है ये 100 टन के आसपास में नॉर्मली जो है ये रहा करेगा इसका वजन जो है, ठीक है। अब इसके बाद जो है अब हम लोग जो है ये वाला हिस्सा, यही मॉड्यूल को एक्चुअली, ये तो पूरी तरह से डिजाइन किया हुआ नहीं, लेकिन ये इसका पूरा जो मॉड्यूल जो फिनिशिंग मॉड्यूल है एक्चुअली है, इसी को जो है स्पेस में जो है वो प्लेस करने के लिए जो रॉकेट था वो Long march 5 भी जो है एक्चुअली लेके इसी मॉड्यूल को गया हुआ, जो कि काफी ये बड़ा मॉड्यूल एक्चुअली, ठीक है, ये काफी बड़ा मॉड्यूल है, जैसे कैसे बिल्डिंग रहा करता उस तरह का ये मॉड्यूल एक्चुअली बना हुआ है, ठीक है। देखिए यही लोअर अर्थ ऑर्बिट रहा करता है जो कि नॉर्मली साढ़े तीन सौ, साढ़े चार सौ किलोमीटर जो है कि अप्रोक्सीमेटली जो ऊंचाई पर रहा करता है पृथ्वी से, और वहीं पे जाकर के प्लेस कर दिया गया है उस मॉड्यूल को, वो घूमता है एक तरह से। आप समझिए कि एक बहुत बड़ा घर जो है नॉर्मली जो है, या बहुत बड़ा लैब एक्चुअली, घर से ज्यादा अच्छा है कि लैब बोलिए एक तरह से जो है वो एक तरह से रख दिए गए हैं जो कि चारों तरफ पृथ्वी के जो है घूमता हुआ रहेगा। और ये जो है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट रहा करता है, ठीक है, जिसमें हम लोग का कई सारे सैटेलाइट वगैरह जो है इसको प्लेस किया जाता है ताकि आप जो है पृथ्वी के कई सारे गतिविधियां जैसे मौसम वगैरह का या एटमॉस्फेयर वगैरह का जानकारी जो है लगातार लिया हुआ रहे, चाहे जो हम लोग जो सिग्नल्स वगैरह नॉर्मली जो है देखते वगैरह या जो भी कम्युनिकेशंस का सिग्नल वगैरह रहा करता है वैसे टाइप का सैटेलाइट वगैरह को भी जो हम लोग इसी वाले में नॉर्मली जो है प्लेस करते हैं, ठीक है, जरूरत के हिसाब से अलग अलग भी ऑर्बिट में प्लेस किया जाता है। और इसी से बड़ा जो ऑर्बिट रहा करता है इसको हायर इलिप्टिकल ऑर्बिट बोला करते हैं, इससे काफी बड़ा जो ऑर्बिट रहा करता है, ठीक है, या उसको हायर अर्थ ऑर्बिट भी उसको हम लोग बोला करते हैं, ठीक है। तो वो वाला जो ऑर्बिट इसमें दिखाया नहीं गया, लेकिन इससे बड़ा जो ऑर्बिट रहा करता है उसको एच ई ओ बोला करते हैं एक तरह से। ये L E O lower earth orbit, ठीक है, और ये जियो स्टेशनरी ऑर्बिट है, और इससे बड़ा जो रहा करता है उसको हायर अर्थ ऑर्बिट बोला करते हैं, ठीक है, और ये इलिप्टिकल एक तरह से ऑर्बिट रहा करता है, ठीक है।
देखिए कई सारे, ऐसा नहीं कि स्पेस में जो है नॉर्मली एक रिप्रेजेंटेशन दिया गया है कि कई सारे सैटेलाइट वगैरह जो है नॉर्मली स्पेस में जो है एक तरह से वो चक्कर लगा रहे हैं अलग अलग देश का जो है अपने अपने रिसर्च के लिए। बाकी जब वो काम का नहीं रहता तो उसको वापस नहीं लाया जाता, ना तो उसको जो है एक तरह से कहीं और भेजा जाता है, क्योंकि काफी खर्चीला चीजें रहेगा तो उसको वहीं छोड़ दिया जाता है एक्चुअली, ठीक है। इसकी वजह से बोल सकते हैं कि स्पेस में भी एक तरह से धीरे धीरे कचरा भर रहा है एक्चुअली, जो वो सैटेलाइट का कचरा या और भी जो मिशन रहा करते रॉकेट के मिशन का जो है वो सब का कचरा एक्चुअली जो है भरा हुआ रह रहा है, ठीक है। तो अब ये बात, क्या ये चाइना के साथ ये पहली बार हुआ है? नहीं, ऐसा काम एक बार और पहले हो चुका है, ठीक है। मतलब एक बार और पहले जो इस तरह से उसका रॉकेट अनकंट्रोल्ड हो चुका था, जो कि 2020 में एक्चुअली इस तरह का घटनाएं एक्चुअली घटे थे, ठीक है। 2020 में जो है जो घटना घटा था उसमें खास बात यही रहा कि अनकंट्रोल्ड होने के बाद जो है वो अटलांटिक ओशियन में गिरा और कुछ वैसे गाँव वगैरह में गिरे जो कि वेस्ट अफ्रीका का है, जिसको आइवरी कोस्ट बोलते हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा जनाबादी वगैरह नहीं था, जिसकी वजह से जो है कोई आबादी को डैमेज नहीं हुआ। तो एक बार और ये जो है इस तरह का जो है कारनामा कर चुका है जो है चाइना एक्चुअली, ठीक है। उस दौर में जो है उस समय ज़्यादा डैमेज तो नहीं हुआ था और हम लोग शुक्र मनाएं कि इस बार भी किसी का डैमेज नहीं हुआ, चाहे किसी का भी जान जाए, एक्चुअली जान काफ़ी कीमती एक्चुअली रहा करता है, तो वो नहीं ऐसा होना चाहिए, ठीक है। तो शुक्र कर हम लोग मनाएं कि नॉर्मली जो है वो किसी वैसे क्षेत्र में एक्चुअली नहीं जाए जिससे जो है आबादी का जो है डैमेज एक्चुअली, चाहे कोई भी क्यों ना हो, ठीक है, जान जान ही रहा करता है, ठीक है। उसका जो है डैमेज करवाना जो है या चीज़ों को जो है नुकसान देना जो है अच्छी बात नहीं। इसलिए जो है चाइना स्पेस एजेंसी का जो है कई सारे इंटरनेशनल स्पेस एजेंसी, चाहे रसिया के हो, चाहे अमेरिका का हो, चाहे फ्रांस को, सभी स्पेस एजेंसी एक का काफ़ी ज़्यादा आलोचना कर रहे हैं कि आप कैसा नॉर्मली मिशन रखे हैं कि चीज़ों को आप पूरा कंट्रोल नहीं करें किए हुए हैं लेकर के। इस आपके इस तरह का रवैये से जो है कुछ शहरों के साथ जो है काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम आ सकता है और आपके ये तकनीकी समझिए तो एक तरह से लापरवाही को भी शो करा करता है। तो कई सारे आलोचनाएं भी एक्चुअली जो इसका हो रहा है, ठीक है। तो यही सब आपका जो है टॉपिक था जिसके बारे में आप सही चीज़ें जानें। सनसनी वगैरह अलग बात है कि जो फैलाया हुआ है, बाकी जो फैक्ट है उससे हम आपको रूबरू कराएं, उससे हम आपको जो अवगत कराएं, ठीक है। तो ये मिशन क्या है, ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा रॉकेट वापस आ रहा है या ऐसा नहीं कि मिशन फेल कर गया, ऐसा नहीं। चाइना का जो मिशन वो सक्सेसफुल हो चुका है, बस जो लॉन्च करके वापस होने के बाद जो इसको वापस जो लाना था बाकी जो मटेरियल को, ठीक है, और उसको ओशियन वगैरह में डंप कर देना था या उसको जो कुछ प्रोटोकॉल फॉलो करके जो एटमोस्फेयर में एक तरह से डिस्ट्रॉय कर देना था, वो उस पर कंट्रोल एक्चुअली नहीं रह पाया, ठीक है, जो कि अच्छी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन मेन काम उसका जो है पूरा हो चुका है, ठीक है। तो यही सब बातें था जो इससे रिलेटेड एक्चुअली था। कभी हम और टॉपिक में जो है और भी इसके इससे रिलेटेड जानकारी वगैरह देंगे, स्पेस स्टेशन वगैरह क्या होता है इसके बारे में भी जानकारी रखेंगे। तो कैसा लगा ये वीडियो, आप इसका जानकारी जो है कमेंट में ज़रूर दिया करते हैं, ठीक है।